So hello guys, welcome to the channel. So एक और नई नवेली दुल्हन चाइना में आई है, पता नहीं इंडिया में कब आएगी। मुझे तो लगता है कि हमारे यहाँ भी काफ़ी लॉयल यूजर्स बढ़ गए हैं 2019 के बनिस्बत। 2020 में काफ़ी laptops and gaming stuffs sale हुए हैं एंड इस साल तो और भी ज़्यादा होंगे। बट स्टिल हम यहाँ सब हाथ फैलाए, मुंह खोले, लार टपकाते हुए बैठे हुए हैं, बट कोई दर्शन देने को रेडी ही नहीं है जल्दी। वैसे हम अपनी पूरी कोशिश में लगे हुए हैं कि आपको जितना हो सके जल्द से जल्द खबर पहुंचाया जा सके। सो इतनी मेहनत अगर हम कर रहे हैं आप तक खबर पहुंचाने में, तो जरा सा माउस घुमा के सब्सक्राइब वाला लाल बटन दबा करके क्लिक करना तो आपकी भी जिम्मेदारी बनती है। वैसे इसमें कुछ ज्यादा नुकसान तो है नहीं, एंड वो घंटी भी बजा दो, मधुर ध्वनि सुनने को मिल जाएगा। एनीवेज, अब जब लैपटॉप आएगा तो हम अपना जलवा बिखेरेंगे ही। तब तक फिलहाल इस चाइनीज लैपटॉप पे डिस्कस कर लेते हैं। सो asus की नई बिटिया स्काईलाइन 2 चाइना में लॉन्च हो गई है विथ सम कातिलाना कॉन्फ़िगरेशन, जो कि उम्मीद है इस क्वार्टर एंड तक आपके घर को भी जगमगाने आ सकता है, अगर आप सक्सेसफुली पापा के जूते व चप्पल के प्रहार से बच के स्वर्ग या नर्क से पृथ्वी लोक में वापस आने में कामयाब होते हैं तो। वैसे बड़ा भाई होने के नाते मैं आपको इन एडवांस प्राइस बता देता हूं ताकि कितने चप्पल या जूते पड़ने वाले हैं इन फ्यूचर आप उसका अंदाजा लगा पाओ। सो इस लैपटॉप का प्राइस है अप्रॉक्स 9900 CNY, जो कि INR में होता है अप्रॉक्स एक लाख ग्यारह हजार आठ सौ रुपए सिर्फ मात्र केवल दो सौ रुपए में मुंह दिखाई का छोड़ दो। सो ये वीडियो उन बहादुर लोगों के लिए है जो कि सर्वाइव कर पाए चप्पल प्रहार से। तो भाई आपके सर्वाइवल का गिफ्ट का डिटेल सुनते जाओ। पहला प्रोसेसर विच इज 5800H, जिसका नाम ही काफी है। ये प्रोसेसर 8 कोर एंड 16 थ्रेड के साथ अति पावरफुल प्रलयंकारी सॉफ्टवेयर को भी चलाने की ताकत रखने वाला AMD का होनहार बलवान पुत्र है, जो 3.2 गीगाहर्ट्ज की बेस क्लॉक तीव्रता के साथ 4.4 गीगाहर्ट्ज तक की गति को प्राप्त कर सकता है अगर इनका मूड हुआ तो, with only 45 watt TDP। Next NVIDIA की राजकुमारी RTX 3070 with 8 GB of GDDR6 memory. So ये GPU is approx similar to your RTX 2080 Super mobile GPU as per notebook check. तो ये 4K गेमिंग तो कड़क चलाएगा ही, 2K and 1080p तो बस कहना ही क्या, पानी की तरह चलेगा इसमें। एक्सेप्ट साइबरपंक, वो एक्सेप्शन में है, वो अपनी मर्जी से Performance देता है, सो उसकी बात हम यहाँ नहीं करेंगे। एंड एक इंपॉर्टेंट बात की ये जो भी Performance का जो कंपैरिजन मैंने दिया है विद 2080 सुपर, ये कंप्लीटली डिपेंड करता है on TGP applied to it. अगर सिर्फ जिंदा रहने लायक टीजीपी दिया गया है तो 2070 जितना भी Performance देगा या नहीं ये पता नहीं। सो ये बड़ा फैक्टर है। एंड यस, मैंने कुछ प्लेसेस में सर्च किया इस लैपटॉप के टीजीपी के बारे में फॉर जीपीयू, बट मुझे कुछ खास दर्शन नहीं मिला इनके बारे में। सो मैं जैसे ही डिटेल्स या फिर कुछ भी मिलता है इसके बारे में मैं पोस्ट के जरिए आपको जरूर बता दूंगा। नेक्स्ट फिर से वही दुखदाई 15.6 इंच का 1080p फुल HD डिस्प्ले। अब ये OEM कब सुधरेंगे इसके बारे में तो पता नहीं, बट ऐसे कपाल भाती एंड शीर्षासन एक साथ करने वाले लैपटॉप को क्यों 1080p?
डिस्प्ले दे रहे हैं, इसको तो 2K डिस्प्ले एटलीस्ट देना चाहिए ही। बट थोड़ा अच्छा बात यह है कि you will get 100% sRGB screen and 240 hertz का refresh rate and adaptive sync का सपोर्ट भी मिलेगा। सो ये थोड़ा दिल को सुकून देने वाला, ठंडक देने वाला न्यूज है। Next 16 GB DDR4 3200 megahertz RAM and आप इसमें 64 जीबी तक का स्टिक ठूंस सकते हो। आवाज भी बिल्कुल नहीं करेगा ये। वैसे 64 जीबी का सर्वर होता है, इतना normal game and software use करने वालों को जरूरत नहीं पड़ेगा। अब आप नॉर्मल यूजर हो या फिर एबनॉर्मल यूजर हो, ये आप डिसाइड कर लो। स्टोरेज के रूप में मिलेगा 512 जीबी एसएसडी। फिर से आंसू निकल पड़े मेरे भी, सुनने वालों के भी। बट आपको मिलेगा एक्सटेंशन के लिए एक्स्ट्रा पोर्ट्स। सो घर लाने के बाद दुल्हन की सजावट आपकी जिम्मेदारी है, जितना खर्च करोगे उतना निखार आएगा। कीबोर्ड बैकलिट है एंड बड़ा ही जगमगाता हुआ सॉलिड कीबोर्ड है। एज पर कंपनी सिर्फ 1.8 mm ट्रैवल डिस्टेंस दिया है एंड 20 मिलियन की स्ट्रोक। सो कृपया कोई अत्यंत महात्मा आदमी हमारे चैनल का सब्सक्राइबर है तो कृपया ये काउंट करके एक महान काम को अंजाम दें। इसके लिए हम सब पूरी जिंदगी आपके इस सुकर्म के लिए आभारी रहेंगे। कूलिंग सिस्टम का कुछ खास डिटेल नहीं है, बस इतना ही कि सांस लेने के लिए नीचे से छिद्र दिए गए हैं एंड छोड़ने के लिए साइड एंड बैक साइड से। आने पर कूलिंग के बारे में मालूम पड़ेगा। वैसे डिजाइन देख के तो लगता है कि इसका कूलिंग काफी अच्छा होगा, काफी बड़े छिद्र दिए गए हैं। कनेक्टिविटी पोर्ट्स भी है भर भर के, वाईफाई 6 भी मिलेगा, but again you need a new different WiFi 6 router as well for this. ये लैपटॉप इतनी खूबियों के साथ है तो स्लिम तो होगा नहीं। सो वेट इज 2.3 केजी, वजनदार दुल्हन है एंड 90 वाट आवर का बैटरी का पत्थर। सो ये रहा लैपटॉप का स्पेक्स, काफी धमाकेदार है। वैसे ये लैपटॉप चाइना में सेल में आ गया है, इसका इंटरनेशनल अवेलेबिलिटी या इंडिया में अवेलेबिलिटी का कोई खबर नहीं है। सो नॉट श्योर कि ये यहाँ दर्शन देगा भी या नहीं देगा, बट अगर आता है देन हम अपने वीडियो में आपको दर्शन जरूर करवाएंगे। एंड अगर आप में से कोई वकील है एंड कुछ सवाल जवाब करना चाहता है देन कमेंट सेक्शन में हमारे वकील से बात कर सकते हैं। So that's it for now guys, hope you learn something new today. If yes then please like, share and subscribe. Thanks for watching.
Target confirmed.
Enemy soldier incoming. Enemy UAV.